दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो इस्पेशली एनिमल्स यान की जानवरों से जुड़ी होने वाली है आज हम आपको जानवरों के ऐसे ऐसे महान कारनामे दिखाने जाएंगे जिनको देखकर आप पूरे ही हिल जाएंगे यान की आपको मज़ा ही आजाएगा और यदि आपको हमारी बातों पर यकिन नहीं है तो कोई बात नहीं इस वीडियो को देखकर आप विश्वास कर ही लेंगे तो चलिए बिना टाइम में वेस्ट किये हम इस वीडियो को शुरू करते है देखो यार गुसा तो सब को आता है चाहे वो इनसान हो या फिर जानवर ही क्यों नहीं हो और अगर आपको यकिन नहीं है तो इस तरह आप इस क्लिप को देखे मिल गई शांती मतलब की यार बिचाना चुपचा बैठा हुआ था चुपचा बैठा बैठा सब कुछ सह रहा था लेकिन आखिर कब तक मस्ती की भी एक हद होती है लेकिन हाँ इस हरकत के बाद तो शायद मुझे नहीं लगता कि कभी ये अपने डॉक के साथ ऐसा मजा को फिर से करेगा देखो यार संगत का असर बहुत ज्यादा होता है वैसे आपके घर पर भी आपके घर वाले बोलते होंके कि तू उसके साथ बैठा रहता है न इसलिए बिगड़ गया है यानि कि वो भी एक तरह से संगत की ही बात करते है और अगर आपको अभी तक मेरी बात समझ में नहीं आई है तो ये लिजिए उदाहरन इसे बोलते हैं संगत का असर यानि कि कुट्टे की आवाज पक्षी निकालने लगे भाई मुझे तो लगता है कि अब ये थोड़े दिनों बात हम इंसानों की तरह बोलने भी लगेंगे बस आप देखते जाओ चलो यार अच्छे कपड़े पहनना और साफ सुत्रे रहना ये तो बहुत अच्छी बात होती है लेकिन हमें देख कर तो अब ये जानवर भी हमारी सारी कला से गए है ज़र आप खुद ही देखिए भाई इस बुर्गे ने तो अच्छे अच्छे हीरो को भी फेल कर दिया हबारे हिसाब से तो अब फिल्मों का हीरो इसे ही बनाना चाहिए वैसे यार हम हेलमेट किसलिए पहनते है अब आप सोच रहे होंगे कि ये हमें बेवकूफ बना रहा है या फिर खुद ही बेवकूफ है लेकिन नई मेरे भाई क्योंकि ये बात तो आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि हम हेलमेट सुरक्षा के लिए पहनते है लेकिन अब इन चूहो को भी पता चल गया है कि अगर जान बचानी जरूरी है तो सिर में होना चाहिए हेलमेट जरूरी यानि कि अब यार इन चूहो को भी पता चल गया है कि यदि हमने हेलमेट नहीं पहना तब हमारी जान को खत्रा है इसलिए अब ये भी सतरक हो गए है वा भई बान गए इनकी ऐसी हुश्यारी के लिए एक लाइक तो बनता है वैसे यार कुत्तों की एक आदत बहुत बुरी होती है आधों को तो मेरे बोलते ही पता चल गया होका कि वो कौन सी आदत है लेकिन जिनको नहीं पता चला है हम उनको बता दिते है भाई टॉलेट करने की यानि की यार एक टांग उची की और कर दिया वन टू का फोर फोर टू का वन कर दिना मौज मतलब यार ये अंटी जी तो मुबाइल चलाने में बिजी थी और इतनी जादा व्यास्त थी कि डॉक महाशेय ने इनका शुद्धी करन भी कर दिया और उनको पता भी नहीं चला लेकिन जैसे ही पता चला तो फिर इनके होशी उड़ गए लेकिन किसी महापुरुष ने कहा है कि अब पच्चताए होत क्या जब चड़िया चुब गई खेत बहुत सारी चीज़े ऐसी होती है जिनको देखकर हम भी उनके जैसा ही करने लग जाते है यानि कि एक्टिंग करते है जैसे कि आप इस प्यारे से कचुए को ही देखे ये कैसे पानी के अंदर बाहर खड़े हुए लड़के जैसी एक्टिंग कर रहा है वाकई में यार इस द्रिश्य को देख कर तो आज दिल से बहुत अच्छा लगा ये बात तो सभी लोग कहते है कि डॉक्स अपने उनर के प्रती बड़े लायल होते है खेर ये बात तो पूरी तरह से सच ही है लेकिन डॉक्स अपने उनर के साथ ही नहीं बलकि अपने दूसरे जानवर दोस्तों के साथ भी उतना ही वफदार रहना बड़े अच्छे से जानते है जिसका एक उदाहरन यह है जिसमें एक पिगी को कई सारे लोग लेकर जा रहे थे और वही उसका दोस्त डॉक्स भी खड़ा हुआ था यह बात तो आज फिर से साबित हो गया अब यहाँ पर यह चोटा कुटा पानी में आने से डर रहा था लेकिन जैसे ही बड़ा कुटा पूल में कुदा चोटा कुटा सीधे उसके उपर ही कूद दिया खैर भाई ने पीट पर बैठने से पहले जो रॉकेट लाँच किया है उसका तो एक अलगे ही लेवल है दोस्तों कि आपने कभी काउस और गूस इन्हे दोनों को कभी एक दूसरे से लड़ते हुए देखा है जाहिर सी बात है कि आपका जवाब तो ना ही होगा तो आईए हम आपको यह भी दिखा देते है यहाँ पर काउ का जुंड चरने में विजी था और वही पर एक गूस भी खड़ा हुआ था जिसे देखकर सभी काउस उसे डराने में लग जाती है लेकिन हमारा गूस कोई कच्चा खिलाडी थोड़ी है क्योंकि भाई अपने जगह से हिल भी नहीं रहा था सभी काउन ने एके करके वहाँ पर उसे हटाने की कोशिश की लेकिन गूस है कि सुनने का नाम ही नहीं ले रहा जो कह रहा होगा तुझे जो करना है वो कर मैं यहाँ से नहीं चाओंगा दोस्तो इस क्लिप को देखकर एक बात तो साबित होती है कि सिर्फ ताकतवर होना काफी नहीं होता कॉन्फिडेंस भी उतना ही माइने रखता है यहाँ पर एक लेड़ी इस कैट के बीछे बैठ कर रकून के लिए खाना ओफर करती है जिसे ये रकून खाने की कोशिश करता है जिसके बाद इसने इस बिल्ली की मसाज ही कर डाली जिसे ये कैट भी एंजॉय करते करते सो गई यहाँ पर इन दोनों को भी नहीं पता कि आखिर हो क्या रहा है तो क्या आप भी रकून मसाज लेना चाहेंगे हमें कमेंट में जरूर बताए आपको अगर कभी वक्त मिले तो इन स्ट्रीट डॉक्स को भी खाना ओफर जरूर करना चाहिए क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि खाना ना मिलने की वचा से नहीं जादतर भूका ही सुना पड़ता है और यह भी कहते है कि बेजबान जानफर भूक लगने के बावचूद भी ये बात किसी को बता नहीं सकते लेकिन यहाँ पर ये डॉकी इस दुकान में खड़े आदमी से कैसे खाना बांग रहा है ये आप खुद ही देख लीजिए दोस्तों यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तब आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक जरूर कर दे क्योंकि हमें यह वीडियो बनाने में काफी महनत लगती है धन्यवाद झाल